तो next is how to use width. किसी भी HTML एलिमेंट या कंटेनर का या फिर किसी भी टैग की विड्थ को किस तरीके से हम अप्लाई करते हैं। तो विड्थ को अप्लाई करने के लिए हमारे पास में चलते हैं, हमारे पास में तीन चीज़ आ गई। बेसिकली विड्थ जब भी बात करते हैं तो विड्थ को बात करते हैं जो हमारे पास अवेलेबल स्पेस है उसमें से कितना स्पेस उसको देना है उस पर्टिकुलर एलिमेंट को। जैसे कि इस एलिमेंट को कितना देना है, इस एलिमेंट को कितना देना है, इसको कितना देना है। देखिए इसके अंदर दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात, जब भी हम विड्थ की बात करेंगे तो उसके अंदर कभी भी उसके अंदर इंक्लूड नहीं होगा कि उसका border साइज क्या दे रखा है आपने, कि उसकी padding क्या दे रखी है, margin कितनी दे रखी है। मान लीजिए आपने पाँच पिक्सल border दे रखी है, पाँच पिक्सल आपने padding दे रखी है और पाँच पिक्सल ही आपने उसकी margin दे रखा, तो मतलब कि दोनों साइड से देखो फिफ्टीन वन साइड में फिफ्टीन एक साइड में, तो मतलब थर्टी पिक्सल का तो उसके बाद चला गया कितना कि सारा एक्स्ट्रा स्पेस हो गया। लेकिन अगर आपने उसकी विड्थ दी है हंड्रेड पिक्सल तो वो जो एलिमेंट होगा वो आपका अल्टीमेटली वन थर्टी पिक्सल के ऊपर जाएगा, क्योंकि जो हम विड्थ की बात करेंगे वो उसकी बात करते हैं जो कंटेंट उसके अंदर एक्चुअल कंटेंट उसने ऑक्यूपाई करके रखा हुआ है, होल्ड करके रखा हुआ है। तो किस तरीके से, जैसे मान लीजिए कि हम डिव टैग के ऊपर काम करते हैं कि डिव टैग के ऊपर कि डिव की विड्थ हमने बोल दी है यहाँ पे वन थाउजेंड पिक्सल। तो देखिए ये इस डिव की विड्थ मैंने बोली है वन थाउजेंड पिक्सल, इसकी एच वन की और पैराग्राफ की नहीं बोली, क्योंकि डिफॉल्ट ये अपने क्योंकि ब्लॉक लेवल एलिमेंट है पूरा हंड्रेड परसेंट अपना ऑक्यूपाई कर रहे हैं जितना इसको करना था। लेकिन इसकी जब हमने बोल दिया बाय डिफॉल्ट कि इसकी वन थाउजेंड पिक्सल होनी चाहिए तो हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल आ गया कि इसकी पिक्सल को मुझे एक्सटेंड कर दिया इसकी विंडो के साइज को। अब इस तरह के स्क्रॉल को अगर मुझे रोकना हो तो क्या काम करेंगे, हम यहाँ पे इसको डिफाइन कर देते हैं कि मैक्सिमम विड्थ कितनी होनी चाहिए उसकी। मैक्सिमम विड्थ मान लीजिए मैंने बोल दिया कि 500 पिक्सल से ज़्यादा नहीं हो सकती, तो उस कंडीशन के अंदर आपने जो विड्थ दे रखी है वन थाउजेंड और मैक्सिमम दे दी फाइव हंड्रेड, तो उसके अंदर क्या होता है हमेशा विड्थ से ओवरराइट हो जाएगी मैक्सिमम विड्थ की। लेकिन अगर आप इसको इससे कम कर दोगे कि भाई मैक्सिमम इसकी कम कितनी करनी है, इसको बोल दिया मैंने फोर हंड्रेड पिक्सल, तो इससे कम हो जाएगा। अगर विड्थ आपको कम दे रखी है और मैक्सिमम विड्थ ज़्यादा दे रखी है तो विड्थ अप्लाई हो जाएगी, लेकिन अगर विड्थ आपने ज़्यादा दे रखी है और मैक्सिमम विड्थ कम है तो हमेशा मैक्सिमम विड्थ ओवरराइट हो जाएगी विड्थ के ऊपर। तो बेसिकली हम जब भी विड्थ और मैक्सिमम विड्थ का यूज़ करते हैं तो विड्थ का यूज़ क्या करते हैं, जैसे हम जब भी हम परसेंटेज के ऊपर देते हैं, यहाँ पे हमने मान लीजिए इसको दे दिया हमने एट्टी परसेंट विड्थ होनी चाहिए जो हमारे पास में कंटेनर है उसकी, और तो कंटेनर की एट्टी परसेंट विड्थ जब बात करेंगे तो कितनी हो गई, जो हमारे पास में स्पेस दिख रहा है इतना। लेकिन हमारे पास में इतना स्पेस नहीं है, हम चाहते हैं कि उसका केवल इतना ही स्पेस दिखना चाहिए कि मैक्सिमम इतनी साइज से ज़्यादा वो नहीं जाए, तो हम क्या कर देंगे उसको मैक्सिमम विड्थ के अंदर डिफाइन कर दिया कि ये होना चाहिए 400 पिक्सल के साथ में, तो इससे ज़्यादा विड्थ के ऊपर नहीं जाएगा। तो ये क्या करेगा, अब आपकी विंडो की कोई भी स्क्रीन हो, चाहे मोबाइल स्क्रीन हो, लैपटॉप हो, आईपैड हो, टैबलेट हो, तो उस के अकॉर्डिंग हमने ये तो बोल दिया कि उसकी 80 परसेंट विड्थ होनी चाहिए। 80 विड्थ के अगर उसकी 400 के अंदर अंदर आ रही है तो वो चीज़ अप्लाई हो जाएगी, लेकिन अगर वो 400 को जैसे क्रॉस करती है तो उसकी विड्थ फिक्स हो जाएगी किसके ऊपर, इसके ऊपर, कि इतना ही स्पेस आप इसके ऊपर ऑक्यूपाई कर सकते हो। तो बेसिकली जब भी हम परसेंटेज बाय विड्थ डिफाइन करते हैं तो उसके अंदर maximum width and minimum width दोनों का यूज कर लेते हैं। जैसे मैक्सिमम विड्थ आ गई है, अब इसके साथ हम मिनिमम विड्थ को भी ले लेते हैं कि मिनिमम विड्थ ये डिफाइन करते हैं कि आपका जो कंटेनर है, जो एलिमेंट है, उससे कम साइज का तो नहीं हो सकता। जैसे हमने इसको बोल दिया कि 300 पिक्सल से तो कम नहीं हो सकता, जबकि हमने यहाँ पे विड्थ दे रखी 80%, तो अब ये तो चला गया, मैक्सिमम तो इतनी हो गई है, इसको मैंने रिफ्रेश कर दिया। अब इसकी विंडो को हम छोटी करते हैं तो देखिए पता लगेगा क्या चीज़ आ रही है हमारे पास। डेवलपर टूल्स पे गए, हम इसके रेस्पॉन्सिव मोड पे चले जाते हैं। ये देखिए रेस्पॉन्सिव मोड के ऊपर इसके हमारे पास विड्थ कितनी आ रही है यहाँ पे 375 पिक्सल। इसको मैं अगर चेंज कर देता हूँ कि देखिए 200 पिक्सल के ऊपर चला गया, लेकिन इसकी विड्थ आ रही है मेरे पास में 400, ये 300 पिक्सल, कि 300 पिक्सल होनी ही चाहिए, उससे कम के ऊपर तो काम मेरा चलेगा ही नहीं। अब इसको अगर मैं कर देता हूँ 250 पिक्सल तो इससे थोड़ा कम हो जाएगा। देखिए इससे थोड़ा कम हो गया कि जितनी मैंने डिफाइन कर रखी है उतना तो स्पेस उसको चाहिए ही चाहिए। इस कंडीशन के अंदर अब ये स्क्रॉल वगैरह कुछ भी नहीं देगा, सब कुछ उसी के अकॉर्डिंग हमारा काम करता रहेगा कि विंडो के ऊपर स्क्रॉल आया है तो वो उस विंडो की अलग प्रॉब्लम है। जो अपने जो काम करना था वो सब कुछ कर दिया कि ये विड्थ इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर ओवरराइट हो जाती है कि मिनिमम विड्थ कहाँ यूज करनी चाहिए, मैक्सिमम विड्थ यूज कहाँ करनी चाहिए, वो विड्थ कैसे यूज करती है। तो हमेशा मैक्सिमम विड्थ और मिनिमम विड्थ अगर उस क्राइटेरिया को विड्थ फुलफिल नहीं करती है तो वो उसको ओवरराइट कर देती है। कंफ्यूजन नहीं होना है। विड्थ की प्रॉपर्टी हम बाय डिफॉल्ट हमेशा देते हैं, लेकिन अगर आपकी मैक्सिमम विड्थ जो डिफाइन कर रखी है उससे एक्चुअल जो आपकी विंडो की साइज, मतलब जो कंटेनर की साइज ज़्यादा जा रही है तो मैक्सिमम विड्थ के ऊपर वो हमारा फिक्स हो जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। उसी तरीके से जब उसको छोटी स्क्रीन मिल रही है तो अकॉर्डिंग टू पिक्सल वाइज या परसेंटेज वाइज जो विड्थ जो बोलता है उसके अकॉर्डिंग तो वो छोटा हो जाएगा, लेकिन मिनिमम विड्थ अगर आपने दे रखी है तो वो उसी के ऊपर जाकर के स्टिक हो जाएगा। अब जैसे यहाँ पे मिनिमम विड्थ 250 पिक्सल हो गई है और जहाँ पे अगर मैं इसको 100 पिक्सल भी दे देता हूँ तो भी ये 250 पिक्सल के ऊपर ही रहेगा, क्योंकि 250 पिक्सल ही उसका मिनिमम है, उससे कम वो जा ही नहीं सकता। इसको आप जीरो करोगे तो भी इसको नहीं मानेगा, क्योंकि मिनिमम पिक्सल कितना दे रखा है उसका मैंने मिनिमम विड्थ 250 पिक्सल। तो इस तरीके से विड्थ को काम करते हैं। विड्थ को यूज करने के लिए हमारे पास तीन एट्रीब्यूट होते हैं, width, maximum width and minimum width. अब विड्थ के अंदर हमेशा बोलेंगे विंडो की साइज के अकॉर्डिंग, ये भी हो सकता है कि हमारे पास में नेस्टेड एलिमेंट्स होते हैं, एक ब्लॉक लेवल के अंदर दूसरा ब्लॉक लेवल हो या फिर इनलाइन के अंदर दूसरा इनलाइन हो, तो उनकी विड्थ को किस तरीके से हम सेट करते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये हमारे पास में लोरेम इप्सम करके ये वाला जो विड्थ आई है, इसकी विड्थ हमने डिफाइन कर रखी है। अब अलग तरीके से अगर एक अलग डिव हमने ले लिया, इस डिव के अंदर दूसरा डिव ले रखा है, तो उसकी विड्थ किस तरीके से अप्लाई होगी। डिव के अंदर मैंने डिव अप्लाई कर दिया, क्योंकि सारा कुछ सेम उसी तरीके से है। इसकी मैंने अलग तरीके से कोई CSS डिफाइन नहीं करी हुई, क्योंकि एलिमेंट हमने CSS दे रखी है एलिमेंट सेलेक्टर डिव के ऊपर, अंदर वाला भी सेम उसी को ऑक्यूपाई कर रहा है कि उतना सब कुछ उसके पास में होना चाहिए। अब ये इसको डिफाइन जैसे हमने बोल दिया है इसको जीरो परसेंट, तो इसको जब मैं बोल रहा हूँ एट्टी परसेंट होनी चाहिए इसकी। तो इस कंडीशन के अंदर क्या आ गया, जो हमारा आउटर का जो ड्यू था वो तो उसका जो पेरेंट था उसका पेरेंट तो हो गया बॉडी टैग, बॉडी टैग के अकॉर्डिंग उसने विड्थ ले ली, लेकिन अंदर वाला जो ड्यू था उसने अपनी विड्थ किसके अकॉर्डिंग ले ली है, जो कि इसके आउट जस्ट आउटर में जो भी पेरेंट कंट्रोल था, पेरेंट एलिमेंट क्या था, ये आउटर वाला जो एलिमेंट जो ड्यू था उसके अकॉर्डिंग उसने हमारी विड्थ ले ली है। अब इसके अंदर एक और विड्थ अगर मैं डिफाइन कर दूंगा, एक और ड्यू के अंदर ड्यू ले लेता हूँ, तो वो उसके एट्टी परसेंट के ऊपर चला जाएगा और उसके ऊपर वो चीज़ अप्लाई होती हुई चली जाएगी। तो, तो इस तरीके से जो विड्थ होती है, जब भी हम परसेंटेज के ऊपर जब भी बात करते हैं कि किसके ऊपर है इनहेरिट कर परसेंटेज वाइज जब भी डिफाइन करेंगे तो उसके जो उसको भी उसका पेरेंट होगा उसकी विड्थ के ऊपर जाएगा। ये सबसे आउटर तो बॉडी टैग हो गया, बॉडी के अंदर ये चला गया, इसका अंदर वाले के लिए जो पेरेंट हो गया ये ये हो गया है, और इसके लिए जो पेरेंट हो गया वो ये हो गया। तो इस तरीके से विड्थ हमेशा इनहेरिट होकर के चलती है अगर आप परसेंटेज वाइज को डिफाइन करते हो। और उसकी जगह पे अगर आपने परसेंटेज वाइज हटा करके बिल्कुल फिक्स पिक्सल बाय पिक्सल कर दी है तो उस कंडीशन के अंदर जैसे मान लीजिए कि आपने विड्थ को बोल दिया है इसको 400 पिक्सल, तो उस कंडीशन के अंदर सारा कुछ उससे आउट होता चलेगा क्योंकि उसने फिक्स कर रखी है। अब इसको आपने इनहेरिट प्रॉपर्टी के ऊपर नहीं जाने दिया। जब भी परसेंटेज की बात करते हो तो वो हमारे ऊपर का जो भी टॉप लेवल का एलिमेंट है उसको इनहेरिट करके लाता है, लेकिन पिक्सल में जब बात कर रहे हैं तो उसका इनहेरिटेंस से कोई लेना देना नहीं होता, वो डायरेक्टली उस पर्टिकुलर डिव की हम ऑक्यूपाई करते हैं। अब जैसे हमने विड्थ 400 करी है तो सबकी विड्थ बिल्कुल सेम टू सेम जाने लग जाएगी कितनी विड्थ होनी चाहिए। ओके।